हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप काफ़ी अच्छे होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे आप लोग। तो आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं एक अगला वीडियो, और ये वीडियो है उन स्टूडेंट्स के लिए जिन लोगों ने अपनी बारहवीं जो थी, टेन प्लस टू जो था, यानी कि जो ट्वेल्थ थी, उन्होंने यदि बायोलॉजी सब्जेक्ट से किया हुआ है, किस सब्जेक्ट से किया हुआ है, बायोलॉजी सब्जेक्ट से किया हुआ है, तो उनके पास कौन-कौन से करियर के ऑप्शंस हो सकते हैं, कौन-कौन से वो कोर्सेज हो सकते हैं जो वो कर सकते हैं, कौन-कौन से कोर्स के लिए जो एलिजिबल हैं, उन सभी कोर्स के बारे में मैं इस वीडियो में आपसे बात करूंगा। इससे पहले हमने एक और वीडियो बनाया हुआ था, तो उसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, और यहाँ मैं जितने भी कोर्सेज के बारे में बात करूंगा उन सभी कोर्सेज का आप लोगों को वीडियो प्रॉपर तरीके से मिलता चला जाएगा। आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, और यदि आप कोई एक प्रोफेशनल कोर्स करना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिएगा और आप तक उस वीडियो की इन्फॉर्मेशन बहुत ही जल्दी सॉर्ट आउट कर दी जाएगी। तो आइएगा, हम आइए इन स्टूडेंट्स को देखते हैं कि वो कौन-कौन से कोर्सेज को कर सकते हैं। तो देखिएगा, पहले अगर हम इसमें मेडिकल कोर्स की बात करें कि इनके पास मेडिकल कोर्स में कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटी रहती हैं, कि कौन-कौन से वो मेडिकल कोर्स कर सकते हैं जिन्होंने 12th biology से किया हुआ है। तो आइएगा, सबसे पहले बात हम लोग कर लेते हैं एमबीबीएस की। आप सभी लोगों को पता है कि एमबीबीएस जो है यह एक डॉक्टरी कोर्स है, इसके द्वारा हम लोग डॉक्टर बनते हैं। सेकंड आता है इसी में बीएचएमएस, थर्ड आता है बीडीएस, फोर्थ आता है बीयूएमएस और फिफ्थ नंबर आता है इसमें बीएएमएस। तो ये जितने भी कोर्सेस होते हैं ये सभी कोर्सेस आपके नीट के थ्रू, किसके थ्रू होते हैं, नीट के थ्रू। आप सभी लोगों को पता होगा कि जब आप 12th में अपीयरिंग होते हैं या 12th पास कर चुके होते हैं, अगर आपको इन कोर्सेज को करना है, यानी कि आपको एक अच्छा सा डॉक्टर बनना है, आपको एक अच्छा सा सर्जन बनना है, तो सर्जन बनने के लिए आपको इन कोर्स की आवश्यकता पड़ेगी। तो ये जो कोर्स होते हैं ये कोर्स आपके किसके थ्रू होते हैं, तो ये कोर्स आपका नीट पहले होता है। तो प्रॉपर तरीके से आपको नेक्स्ट वीडियो हमारा नीट पर मिल जाएगा, और मैं ये भी बताऊंगा कि ये जो सभी कोर्सेस हैं इनके थ्रू आपके क्या-क्या ऑप्शंस रहते हैं। आज मैं आप लोगों को सिर्फ इतना बता रहा हूं कि अगर आपने 12th biology से किया हुआ है तो बायोलॉजी से 12th करने पर आप इन कोर्स को कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं एक-एक से अपने सभी ये जितने भी मेडिकल कोर्सेस हैं सबके बारे में मैं चर्चा करूंगा कि इनके कौन से कॉलेज बेस्ट हैं, सबसे बेस्ट कॉलेज भी आप लोगों को बताऊंगा, कितनी क्या इनकी फीस रहती है, क्या इन लोगों का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या इन कोर्सेज का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो बेसिकली मैं आप लोगों को बता दूं अपने नॉलेज के लिए कि ये जितने भी मेडिकल कोर्स है, चाहे एमबीबीएस हो या बीएचएमएस हो या बीडीएस हो या आपका बीयूएमएस हो या आपका बीएचएमएस हो, इन सभी में जो दाखिला है, आपका जो प्रवेश है या जो एंट्री कह लें तो वो आपकी नीट के थ्रू होती है। किसके थ्रू होती है? नीट एक आपका एंट्रेंस एग्जाम होता है, जिस हिसाब से इसमें आपकी रैंक बनती है उसी हिसाब से आपको एमबीबीएस, बीएचएमएस या बीडीएस जो भी सीट है वो अलॉट कर दी जाती है। ये जो कोर्स है ये कोर्स आपका फाइव इयर्स का होता है। कितने इयर्स का होता है? फाइव इयर्स का होता है। और यहाँ से आप इंडिया के टॉप डॉक्टर बनकर के किसी एक अच्छे से मेडिकल फैकल्टीज में आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। नो डाउट ये कोर्स करने के बाद स्टूडेंट्स के पास लाखों रुपए महीने के कमाने के चांसेस रहते हैं। तो फर्स्ट तो हम लोगों ने देखा हुआ है कि मेडिकल कोर्स है अपने पास। कौन सा है? Medical course. अगला वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आऊंगा कि किस प्रकार से आप मेडिकल कोर्स को कर सकते हैं, किस प्रकार से आपको नीट को क्वालिफाई करना होगा, एमबीबीएस क्या होता है, बीएचएमएस क्या होता है, बीडीएस क्या होता है, सारी चीजों के बारे में हम लोग डिटेल चर्चा कर रहे होंगे। आइएगा सेकंड अपॉर्चुनिटी के बारे में हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो सेकंड हमारे पास क्या है? तो सेकंड अगर हम आप मेडिकल कोर्स कोई नहीं करना चाहते हैं तो आप बीएससी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? बीएससी कर सकते हैं। बीएससी बोले तो हम लोग लाइफ साइंस से कर सकते हैं। किससे कर सकते हैं? लाइफ साइंस से। अब ये जो लाइफ साइंस है इसका मतलब क्या है कि जैसे अगर हम आपसे कहें, जैसे हम लोग जेडबीसी कहते हैं, क्या कहते हैं? जेडबीसी कहते हैं। जेडबीसी का मतलब क्या हो जाता है? जेड से बेटा आप लोगों का हो जाता है जूलॉजी। क्या हो जाता है? जूलॉजी हो जाता है। एंड बी फोर क्या हो जाता है आपका? बॉटनी हो जाता है। क्या हो जाता है? बॉटनी हो जाता है। एंड सी से आपका क्या हो जाता है? तो सी से आपका केमिस्ट्री होता है। क्या होता है? केमिस्ट्री। तो अगर आपको बीएससी करना है जिसमें आप लोगों को जूलॉजी, बॉटनी और क्या केमिस्ट्री के बारे में पढ़ने को मिलेगा। यदि आप एक केमिस्ट्री स्टूडेंट्स हैं तो हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं, आपको यहाँ पर केमिस्ट्री से रिलेटेड सारे मटेरियल्स मिलते रहेंगे। ये एक प्लेन कोर्स होता है। कैसा कोर्स होता है? ये एक प्लेन कोर्स होता है। इसकी जो अवधि होती है, जिसका टाइम पीरियड होता है, वो इसका टाइम पीरियड थ्री इयर्स का होता है। तो ये जो बीएससी है लाइफ साइंस जिसे हम लोग कहते हैं, जो कि जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री से होता है, इसके आफ्टर में आप इसके द्वारा एमएससी भी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं आप? एमएससी भी कर सकते हैं। अगर आप एमएससी करके रिसर्च करना चाहते हैं तो नेट जेआरएफ के द्वारा आप पीएचडी भी कर सकते हैं, ठीक है ना। या आप टीचर बनना चाहते हैं तो ये आप लोगों के लिए कोर्स भी काफी अच्छा है। तो मैं आपका इस पर भी चर्चा करूंगा कि आप किस प्रकार से इन कोर्सेज को करेंगे। तो इसका जो टाइम पीरियड रहता है वो कितना टाइम पीरियड रहता है? तीन साल का टाइम पीरियड रहता है, ठीक है। चलेगा, अगले कोर्स की हम लोग चर्चा कर लेते हैं। तो नेक्स्ट कोर्स हमारे पास आता है बीएससी फूड टेक्नोलॉजी। किसके बारे में बात करने जा रहे हैं? BSc food technology. देखिएगा, ये एक ऐसा कोर्स है जिसमें वास्तविकता में करियर के बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं। किसके ऑप्शंस रहते हैं? करियर के बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं। क्यों? आप लोगों को पता है कि आजकल हमारे कंट्री में बहुत सारे फूड चल रहे हैं, जैसे कि हम अगर आपसे बात करें तो सोडा वाटर की बात कर लें या ड्रिंक की बात कर लें, सीधी सी सिंपल सी बात किसकी बात कर लें, हम ड्रिंक की बात कर सकते हैं, यहाँ से हम लोग फूड की बात कर सकते हैं, बहुत सारे चाइनीज फूड आ रहे हैं, ठीक है ना, इटालियन फूड्स आ रहे हैं और भी बहुत सारे फूड्स हैं। तो इनसे इसके द्वारा बीएससी करने से कहाँ कहाँ चांस मिलते हैं, मतलब कि ये जितने भी आपके फूड हैं मार्केट में, इनको कैसे प्रिजर्व किया जाना है, इनको कैसे संरक्षित करना है, समझ रहे हैं नहीं, इसको कैसे प्रिजर्व किया जाना है, इसमें कितने अमाउंट में किस चीज़ को मिलाया जाए, ये सारी जानकारी हमें इस कोर्स के द्वारा मिलती है। और ये जो कोर्स होता है, ये कोर्स आप लोगों का कितने का होता है, तो ये भी तीन साल का होता है। ये जो आपका ग्रेजुएशन है ये आपका तीन ईयर में कंप्लीट माना जाता है। तो इस हिसाब से फूड टेक्नोलॉजी ये कभी ना खत्म होने वाली अपॉर्चुनिटी है। यहाँ इतने सारे करियर्स के ऑप्शंस हैं कि आप किसी भी एक अच्छी जगह पहुंच जाएंगे और लाखों रुपए महीने का आप पैदा कर सकते हैं, अर्न कर सकते हैं। अगले कोर्स के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो नेक्स्ट कोर्स है हमारे पास बीएससी बायोटेक्नोलॉजी। क्या है? बीएससी बायोटेक्नोलॉजी है, जिसकी अवधि आपकी कितनी होती है, तीन से चार साल होती है। कितनी होती है? तीन से चार साल होती है। तो आप बायोटेक्नोलॉजी के क्षेत्र में आप अपने करियर को बना सकते हैं, ठीक है ना, किसको बना सकते हैं? अपने करियर को बना सकते हैं। एंड पांचवी है बीएससी ऑनर्स। अब आप ये ऑनर्स या तो जूलॉजी से कर सकते हैं, या ये आप बॉटनी से कर सकते हैं, या आप ये केमिस्ट्री से कर सकते हैं। ये उन स्टूडेंट्स के लिए कोर्स होता है जो किसी एक सब्जेक्ट में, चाहे जूलॉजी हो या बॉटनी हो या केमिस्ट्री, इसमें महारत हासिल करना चाहते हैं। महारत का मतलब यही हो गया कि आप आगे चल करके इस जूलॉजी हो गया या बॉटनी हो गया या केमिस्ट्री हो गया, इसमें आप प्रोफेसर बनना चाहते हैं या आप टीचर बनना चाहते हैं, ये उन स्टूडेंट्स के लिए कोर्स बहुत ही अच्छा है। ऐसे स्टूडेंट्स को मैं सजेस्ट करूंगा, यदि आपको आगे चल करके कहीं पर टीचिंग करनी है, कहीं पढ़ाना है या किसी आपको विश्वविद्यालय में जाकर के पहुंचना है, वहां पर प्रोफेसर एज ए प्रोफेसर का जॉब चाहते हैं या आप एज ए लेक्चरर बनना चाहते हो, तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा कि आप बीएससी ऑनर्स से कर लें, जो कि आपका या तो एक ही सब्जेक्ट से होता है जिसमें आपको बहुत ही अच्छे से महारत हासिल हो जाएगी। ठीक है, तो नेक्स्ट कोर्स के बारे में हम बात करते हैं आप लोगों के साथ। तो नेक्स्ट हमारे पास है छठवें कोर्स की अगर हम बात करें, आप बीएससी एग्रीकल्चर से कर सकते हैं। तो ये जो बीएससी एग्रीकल्चर है, अब आप सोच रहे होंगे कि सर हमने तो बी वो 12th जो है वह biology से पास आउट किया हुआ है, क्या मुझे एग्रीकल्चर मिल सकता है? यस, बिल्कुल मिल सकता है। यदि आपका इंटरेस्ट खेती करने में है और आप बहुत ही अच्छे से खेती करना चाहते हैं, तो मैं कहूँगा सबसे पहले खेती करने से पहले उसका आप नॉलेज गेन करिएगा कि किस प्रकार से हमें कौन सी खेती किस टाइम और कैसे करनी चाहिए। तो ये बेस्ट कैरियर का ऑप्शन हो सकता है। ये आपका जो कोर्स होता है ये चार साल में आपका कंप्लीट होता है। कितने साल में कंप्लीट होता है? चार साल में। यहाँ गवर्नमेंट से लेकर के प्राइवेट सेक्टर में काफ़ी अच्छी जॉब निकलती हैं और यहाँ से काफ़ी स्टूडेंट्स का बहुत ही अच्छा प्लेसमेंट भी होता है।
नेक्स्ट कोर्स के बारे में हम बात कर सकते हैं तो बीएससी नर्सिंग कोर्स होता है आपका। कौन सा होता है? BSc nursing course. इसमें आपको पता है कि जैसे डॉक्टर होता है तो डॉक्टर का एक हेल्पर होता है, तो हम उसके बारे में भी जानकारी यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो जो बीएससी नर्सिंग का कोर्स है ये आप लोगों का कितने का होता है, तो ये हमारा फोर इयर्स का कोर्स होता है। तो इसमें भी आप लोगों के पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटी रहती हैं कि आप इस कोर्स के थ्रू एक किसी भी अच्छे से मेडिकल कॉलेज में या किसी अच्छे से हॉस्पिटल में आप जॉब कर सकते हैं और वहां से आप काफ़ी चीज़ों के बारे में अपने आप को वैल्यूट कर सकते हैं। चलिएगा अगला हम लोग अपना कोर्स देखेंगे तो जो नेक्स्ट हमारे पास होगा वो होगा बीएससी होम साइंस। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सर मैंने तो बायोलॉजी से किया हुआ है होम साइंस। यस, ये कोर्स अवेलेबल हैं और बायोलॉजी स्टूडेंट्स कर सकते हैं। तो ये कोर्स जो होता है इसका टाइम ड्यूरेशन कितना होता है, तो इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है वह आपका थ्री इयर्स होता है। कितना होता है? थ्री इयर्स होता है, ठीक है। इसी क्रम में अगर हम नेक्स्ट कोर्स की बात करते हैं तो नेक्स्ट हमारे पास बीएससी हॉर्टिकल्चर। कौन सा है? तो हम लोग बात करेंगे बीएससी हॉर्टिकल्चर के बारे में। तो ये जो कोर्स होता है ये आपका तीन से चार साल का होता है। कितने का होता है? तीन से चार साल का होता है। एंड इसके बाद में नेक्स्ट हमारे पास जो कोर्स है काफ़ी अच्छा कोर्स है, काफ़ी अच्छी यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिलती है, काफ़ी अच्छा कैरियर भी रहता है, बीएससी रेडियोलॉजी। तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा बता दूं कि क्या होता है बीएससी रेडियोलॉजी। तो जो रेडियोलॉजी है यहाँ आप लोगों ने देखा होगा जो एक्सरे मशीन है, जो आपके एमआरआई वाली मशीन है, तो यहाँ से रिलेटेड आप लोगों को जॉब करने को मिलता है। और कहीं ना कहीं आप किसी अच्छे से गवर्नमेंट हॉस्पिटल में या प्राइवेट हॉस्पिटल में आपको एक अच्छी सैलरी पर यहाँ जॉब मिल सकती है। इसके लिए आपको नहीं है तो आप अपना भी यहाँ पर एक्सरे मशीन लगा करके या एमआरआई मशीन लगा करके अपना भी लैब खोल सकते हैं। तो इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है वह टाइम ड्यूरेशन कितना होता है, तो थ्री इयर्स टाइम ड्यूरेशन होता है। एंड नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे तो बीएससी फिजियोलॉजी। किसके बारे में बात करेंगे, तो बीएससी फिजियोलॉजी के बारे में बात करेंगे। तो ये जो बीएससी फिजियोलॉजी है इसका टाइम ड्यूरेशन आपका कितना होता है, तो ये टाइम ड्यूरेशन होता है आपका कितना, तीन साल का। फिजियोलॉजी के बारे में आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग ह्यूमन बॉडी, जो ह्यूमन बॉडी है इससे रिलेटेड अगर आप जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, आप ह्यूमन से ज़्यादा जुड़ना चाहते हैं, तो आपके लिए कोर्स जो है बहुत ही one of the best course है। किसके लिए? बीएससी फिजियोलॉजी के लिए। इसमें हम लोग जो जानकारी प्राप्त करते हैं वो ह्यूमन बॉडी के रूप में जानकारी को प्राप्त करते हैं। अगली बात करेंगे तो बीएससी एनाटॉमी, किसके बारे में बात करेंगे, बीएससी एनाटॉमी के बारे में। इसका भी टाइम ड्यूरेशन कितना होता है, तो इसका भी टाइम ड्यूरेशन हमारा जो होता है वह तीन साल का होता है। कितने साल का होता है, तीन साल का होता है। तो ये एनाटॉमी भी क्या होता है, तो ये भी ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है आपका, ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड है। किससे है, ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड है। एंड लास्ट की हम लोग बात करें तो यहाँ पर जो लास्ट आ जाता है तो वो होता है बीपीटी। क्या होता है, बीपीटी, जिसे हम लोग बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं, बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी के नाम से। तो इसमें भी बहुत ही अच्छा करियर ऑप्शंस बनते हैं और ये जो कोर्स होता है इसका भी टाइम ड्यूरेशन आपका फोर इयर्स का होता है। थ्री से फोर इयर्स इसमें भी कंप्लीट करने में लग जाते हैं। कहीं ना कहीं जो फिजियोथेरेपी है, आप लोगों को पता है कि आज की डेट में फिजियोथेरेपिस्ट की कितनी डिमांड है हमारे <clears throat> इंडिया के अंदर भी या कहीं और बाहर देख लिया जाए तो बहुत अधिक डिमांड है हमारे बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी की। तो ये जो कोर्स है जो आप लोग कर सकते हैं, इसके लिए आप लोगों को biology students होना या आपके पास biology के बाद अगर आप इंटरेस्टेड नहीं हैं कि हमारे पास biology या science सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट नहीं है, तो भी आपके लिए बहुत सारे कोर्स हैं। जैसे कि आपका अगर science से मन ऊब चुका है, अब आप science में आपका पढ़ने में मन नहीं लगता है तो आप छोड़ दीजिएगा। ये ज़रूरी नहीं है कि आप इन कोर्सेज को बिना science के नहीं कर सकते हैं। तो कौन-कौन से वो कोर्स हैं? तो पहले कोर्स है आपके पास बीएससी डिजिटल फिल्म मेकिंग। तो आप देखिएगा जो BSc film digital film making है, आप समझ रहे होंगे आजकल कितना इसका ज़माना चल रहा है, शॉर्ट्स वीडियो आ रहे हैं, वेब सीरीज बन रही हैं, तो इन चीज़ों का आजकल बहुत ही अधिक क्रेज चल रहा है। यहाँ नहीं है तो आप भी आप अपना स्टूडियो खोल सकते हैं, स्टूडियो के साथ साथ आप अपना यूट्यूब चैनल भी चला सकते हैं। तो यहाँ पर ये ये कैरियर के ऑप्शंस आपको मिलते हैं। अगर आप science नहीं पढ़ना चाहते, अब आपका science में मन नहीं लगता है पढ़ने में, तो आप डिजिटल फिल्म मेकर भी बन सकते हैं। इसी के साथ साथ आप बीएससी कर सकते हैं एनिमेशन के थ्रू। आप सभी लोगों को पता है कि आजकल एनिमेशन का भी कितना गजब का ज़माना चल रहा है, इसमें भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके पास। इसी के साथ साथ आप कर सकते हैं बीएससी एंथ्रोपोलॉजी के बारे में। किसके बारे में आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं? तो बीएससी एंथ्रोपोलॉजी के बारे में आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसमें मैं आपको बता दूं एंथ्रोपोलॉजी में होता क्या है। तो इसमें जो आपका ह्यूमन डेवलपमेंट है, क्या है ह्यूमन डेवलपमेंट, कैसे होना है, किस प्रकार से कराना है ह्यूमन डेवलपमेंट, तो इसके बारे में आप लोगों की यहाँ पर क्लासेस लगाई जाती हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको सिखाया जाता है, इसके बाद में आप वहाँ पर सलाहकार बन सकते हैं। क्या बन सकते हैं आप? सलाहकार बन सकते हैं। इसी के साथ हम नेक्स्ट बात करेंगे तो बीएससी फैशन डिजाइनिंग की। देखिएगा आजकल तो दुनिया पूरी फैशन की मारी जा रही है। किसकी? फैशन की। पूरी दुनिया को फैशन का ऐसा खुमार चढ़ा हुआ है, चाहे वो युवा हो या आपका वृद्ध हो, आप किसी भी एज में हो, हर एक किसी को आजकल फैशन का ऐसा नशा है कि जो कभी नहीं उतरेगा। और आने वाले समय में ये फैशन का तो नशा और जो नशा है वो और ज़्यादा बढ़ करके हिस्सा लेगा। तो आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है कि आप फैशन डिजाइनिंग भी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? फैशन डिजाइनिंग भी कर सकते हैं। या आपको किसी होटल मैनेजमेंट में अगर जॉब करने की आपकी इच्छा है कि नहीं मुझे होटल मैनेजमेंट बनना है, होटल में जाकर के मैनेजर मैनेजिंग करनी है, तो आप बीएससी होटल मैनेजमेंट में जा सकते हैं, बीएससी कर सकते हैं, ग्रेजुएशन कर सकते हैं। इसी के साथ साथ बीएससी इंटीरियर डिजाइनिंग के बारे में मैं आप लोगों को बता रहा हूं। क्या बीएससी इंटीरियर डिजाइन, तो जो बीएससी इंटीरियर डिजाइन है इसके बारे में भी आप पता कर सकते हैं, या आप यहां से भी आपके करियर के ऑप्शन बन सकते हैं। तो यहाँ जरूरी नहीं है कि आपको साइंस ही पढ़ना पड़े। अगर आपका साइंस में मन नहीं लगता है तो ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो लोग साइंस से बोरिंग हो चुके हैं और अब उनका साइंस में पढ़ने में बिल्कुल भी मन नहीं लगता है। चलिएगा आगे हम लोग नेक्स्ट कोर्स की बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट कोर्स है हमारे पास बायोलॉजी से बीटेक। किसके बारे में बात करेंगे, बायोलॉजी से बीटेक कैसे होता है? देखिएगा बिल्कुल होता है, जरूरी नहीं है कि मैथ्स के स्टूडेंट्स ही बीटेक कर सकें। देखिएगा वो बीटेक करते हैं तो वो जाकर के मैकेनिकल इंजीनियर बनते हैं या टेक्निकल इंजीनियर बनते हैं या किसी सॉफ्टवेयर डिजाइनर बनते हैं। यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ आपको जो मिलता है तो वो बीटेक आपको किसमें करने को मिलता है, तो वो मिलता है बायोटेक्नोलॉजी के बारे में। किसके बारे में? बायोटेक्नोलॉजी के बारे में। तो आप बीटेक कर सकते हैं बायोटेक्नोलॉजी से एंड बीटेक कर सकते हैं आप फूड टेक्नोलॉजी से। अभी हमने आपको बताया था फूड टेक्नोलॉजी के बारे में कि यहाँ पर जो पदार्थ हैं आजकल देख सकते हैं हर एक जगह, हर एक सोसाइटी में, हर एक जगह आपके क्या आ रहे हैं, पदार्थ आ रहे हैं, फूड आ रहे हैं, जिनकी बिक्री आजकल मार्केटों में बहुत ही जोरों शोरों से हो रही है। तो वहाँ पर आप इनके बहुत ही अच्छे इंजीनियर बन सकते हैं कि किस मात्रा को कितनी मात्रा में मिलाया जाए, इनको कैसे प्रिजर्व रखा जाए, कैसे इनको संरक्षित करके रखा जाए। एंड बीटेक कर सकते हैं डेयरी टेक्नोलॉजी में। किसमें? अगर आपका कहीं डेयरी चलाने का मूड है या आप डेयरी चलाना चाहते हैं तो आप बीटेक करके चलाइएगा, तो आपको कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ों की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। ठीक है, तो ये तो बीटेक हो गया किसके द्वारा, बायोलॉजी के द्वारा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो अपने दोस्तों के साथ जरूर इसे साझा करें, और आप कौन सा कोर्स करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट भी कर दीजिएगा। मैं आपके लिए बहुत ही शॉर्ट टाइम में आप तक वो वीडियो पहुंचाने का पूरा पूरा हंड्रेड वन परसेंट प्रयास करूंगा। ठीक है, अब आ जाइएगा अदर कोर्सेज के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। कुछ ऐसे कोर्सेज जो इससे रिलेटेड ही नहीं है। अगर आपका बायोलॉजी पढ़ने में मन नहीं लगता है तो बिल्कुल ही अलग है, तो आप यहाँ से बीबीए कर सकते हैं या आप बीसीए कर सकते हैं या आप बीकॉम कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? मैं पर्टिकुलरली वीडियो बनाऊंगा कि क्या बीबीए होता है, क्या आपका बीसीए होता है, क्या आपका बीकॉम होता है, या बीकॉम करने के बाद आपको कहां-कहां जॉब मिल सकती है, या बीकॉम करने के बाद आप कौन-कौन से कोर्सेज और कर सकते हैं। इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि आप बीए भी कर सकते हैं। अगर आपने बायोलॉजी से किया हुआ है 12th, कोई दिक्कत नहीं है, आप बीए कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास बीएससी इन कार्डियोलॉजी। तो ये जो कोर्स होता है ये भी आपका 3 से 4 साल का होता है। कितना होता है? 3 से 4 साल का होता है BSc in cardiology. And next है आपके पास बीएससी इन फॉरेस्ट्री। क्या है? बीएससी इन फॉरेस्ट्री, ये भी कोर्स आपका कितना है? 4 साल का होता है। नेक्स्ट है आपके पास बीएससी इन वेटनरी। देखिएगा आजकल ये भी काफी इंपॉर्टेंट कोर्स हो गया है और मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा यदि आप पशुओं के जानवर, पशुओं के डॉक्टर बनना चाहते हैं, किसके डॉक्टर? पशु के डॉक्टर, जो कि आपने देखा होगा हमारे यहाँ बहुत ही कम वेटनरी डॉक्टर हैं, तो आप इस कोर्स को करिएगा और आपको बहुत ही अच्छे ऑप्शंस मिलते हैं। ऐसे कोर्स को अगर आप करते हैं, अगर आपको गवर्नमेंट जॉब नहीं भी मिलती है तब भी आप प्राइवेट अपनी प्रैक्टिस करके यहाँ से लाखों रुपए महीने के पैदा कर सकते हैं, अर्न कर सकते हैं। तो बीएससी इन वेटनरी काफी इंपॉर्टेंट कोर्स हो जाता है, तो जिसका टाइम ड्यूरेशन कितने का होता है, तो इसका टाइम ड्यूरेशन होता है पांच साल का। तो आज मैंने आपके साथ लगभग लगभग बहुत सारे कोर्स के बारे में डिस्कशन किया हुआ है जो आप बीएससी सॉरी बीएससी भी कर सकते हैं या आपने 12th biology से किया हुआ है तो आपके पास कौन-कौन से वो ऑप्शंस हैं जिनके थ्रू आप अपने करियर को बना सकते हैं। तो यदि आपका भी कोई कोर्स है जिसमें हमने अगर चर्चा नहीं की है यहाँ पर, तो आप उस कोर्स को कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, मैं उसके साथ भी चर्चा करूंगा और आपके पास तक ज़्यादा से ज़्यादा बेस्ट रिसर्च करके आपके पास तक मैं वो सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाऊंगा। ठीक है, तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो अपने मित्रों के साथ इसे जरूर साझा करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसे शेयर करें, जिससे कि अगर उन्हें किसी ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो की आवश्यकता है तो उन्हें जरूर सजेस्ट करें कि आप PGI RAMPURA से जुड़ करके आप अपने करियर को बना सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर के आता हूं नीट के लिए। इसी प्रकार से मैं सभी आपके लिए वीडियो दिन प्रतिदिन लगातार आपके लिए मेहनत करता रहूंगा और आपका सिर्फ इतना सा काम है कि वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं रोकना चाहिए आपके थ्रू। ठीक है, तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thank you for today, all the best, have a nice day.